Subscribe to our channel and press the bell icon.
विद्यार्थी मित्रांनो, पाठ क्रमांक अकरा जंगल डायरी याच्या पहिल्या व्हिडिओमध्ये आपले स्वागत. अतुल धामणकर यांनी लिहिलं आहे. अतुल धामणकर एकोणावीसशे बहात्तर, प्रसिद्ध वन्यजीव संशोधक, लेखक आणि छायाचित्रकार. त्यांनी गेल्या पंचवीस वर्षापासून ताडोबा अंधारी व्याघ्र प्रकल्प टी ए टी आरमध्ये वाघांचा अभ्यास केलेला आहे. राजस्थान, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड आणि गुजरातमधील अनेक उत्कृष्ट जंगलांना त्यांनी भेटी दिलेल्या आहेत. त्यांची वाघ मृगकथा, नवरंगाचे घरटे, अरण्याचे अंतरंग, महाराष्ट्रातील वन्यजीवन, ताडोबा वाघांचे जंगल, जंगलाची डायरी, मार्जार कथा ही वन्यजीवनविषयक पुस्तके प्रसिद्ध आहेत. प्रस्तुत पाठात लेखकाने जंगलाच्या डायरीची काही अनुभव सांगताना जंगलातील प्राण्याचे निरीक्षण करताना आलेल्या चित्तथरारक प्रसंगाचे वर्णन केले आहे. तसेच वाघिणीमध्ये दडलेल्या मातृत्वाचे रोमहर्षक वर्णन केलेले आहे. Uh, dear friends, in this lesson, the author, a renowned wildlife researcher, writer and photographer, presents a heartwarming yet thrilling account of his experiences of watching the tigress and her cubs closely in Tadoba Andhari Tiger Reserve. <clears throat> Let's begin. इसे पढ़ते हैं और इसे समझने की कोशिश करते हैं. इसे हम अंग्रेज़ी, English और हिंदी दोनों भाषाओं में समझेंगे. तारीख होती सत्तावीस मे एकोणावीसशे सत्त्याण्णव, वेळ सकाळी सहा ते नऊ तीस, कोळसा परिक्षेत्र ताडोबा अंधारी व्याघ्र प्रकल्प चंद्रपूर. आज पहाटेच्या कोळसावन विश्रामगृहातील विश्रामगृहातून बाहेर पडलो. व्याघ्र म्हणजे वाघ, टायगर. सत्ताईस मई एकोणावीसशे सत्त्याण्णव यानी सत्ताईस मई उन्नीस सौ सत्तानवे की बात है. सुबह के छः बजे से साढ़े नौ बजे का टाइम है और को परिक्षेत्र है कोळसा. ये ताड़ोबा अंधारी टाइगर प्रकल्प जहाँ है, टाइगर प्रोजेक्ट है चंद्रपुर का, वहाँ के जो कोळसावन विश्राम गृह था यानी जो गेस्ट हाउस था, वहाँ से वो बाहर निकले थे. गावातून टोंगे वनरक्षक आणि त्यांचे सहकारी वनमजूर येताना दिसले. अब गांव में से कौन कौन नजर आया था? <clears throat> वनरक्षक, टोंगे वनरक्षक और उनके सहकारी और वन मजूर. It was the month of May of the year 1997. I left early in the morning from Kolsavan guest house. I saw Tonge, the forest protection officer and forestry worker, coming from the village with the workers.
वनरक्षक येताच आम्ही डावीकडे जाणारा झरी रस्ता धरला. समोर चालणारा वनमजूर अचानक थक थबकला. मी प्रश्नार्थक नजरेने पाहिलं तर त्याने रस्त्याकडे बोट रोखले. नुकत्याच गेलेल्या एका मोठ्या बिबट्याची ताजी पावले तिथे उमटली होती. हा एक नर असून आम्ही पोचण्याच्या तासाभराआधीच इथून गेला असावा. मी चौफेर पाहिले पण मला तरी काही दिसले नाही. I saw Tongi, the forest protection officer and forestry worker coming from the village. One of the forest workers ahead of us stopped and he pointed at the road. There were fresh imprints of a big leopard that had just passed from there. It was a male and had possibly passed from there an hour before us. I looked in all directions, but I did not see anything. <clears throat> अब यहाँ पर जो बिबट्या था या जिसे आप जिसे आप तेंदुआ कह सकते हैं, ये चीते की नस्ल का ही होता है। तो ये अचानक रास्ते से जो सामने चलने वाला मज़दूर था उसने वहाँ पर उसके पैरों के निशान दिखाए और ऐसा लग रहा था कि एक घंटा पहले वो यहाँ से गया है। अचानक मला जंगला मला जंगलाच्या कोपऱ्यावर थोडीशी हालचाल जाणवली. मी सगळ्यांना हातानेच थांबायची खूण केली. दुर्बीण डोळ्यांना लावल्यावर ती हालचाल स्पष्ट झाली. तिथे एक तेंदूच्या झाडाखाली बांबूमध्ये बिबळा बसला होता, पण त्याचा रंग आसपासच्या परिसराशी एवढा मिसळून गेला होता की त्याची शेपूट जर हलली नसती तर तो मला मुळीच दिसला नसता. त्याची पाठ आमच्याकडे होती, त्यामुळे त्याचा त्याने अद्याप आम्हाला पाहिले नव्हते. पण तेवढ्यात टोंगे वनरक्ष वनसंरक्षकाचा पाय एका वाळक्या काटकीवर पडला आणि कट असा आवाज झाला. तिखट कानाच्या बिबट्याने तो आवाज ऐकताच वळून पाहिले आणि एका झेपेत तो जंगलात अदृश्य झाला. Suddenly Suddenly, I sensed some movement at the edge of the jungle. I gestured everyone to stop with my hands. I observed with my binoculars. I spotted a leopard under the uh, per- persimmon tree right in the bamboo clump, completely camouflaged in its surrounding. I would not have seen him at all I had it not been for his uh, swishing tail. His back was towards us, so he had not seen us yet. But just then, the forest officer Tonge stepped on a dried stick twig and it cracked with a cut sound. The leopard, with its sharp ears, turned towards us and in one leap vanished into the forest.
यानी अचानक जंगल के किनारे पर थोड़ी हलचल नज़र आई। जब हाथ से दूरबीन निकाल कर देखा तो वहाँ उन्हें तेंदू के झाड़ के नीचे, बाम्बू के नीचे एक बिबटा यानी एक तेंदुआ या जिसे आप लेपर्ड कहते हैं वो बैठा हुआ दिखा और वो आसपास की झाड़ियों में ऐसा छुप गया था। अगर उसकी दुम ना हिलती तो नज़र ना आता, समझ में ना आता और उसकी पीठ हमारी तरफ थी। लेकिन अचानक टोंगे जो थे वन संरक्षक, उनका पाया पैर एक सूखी लकड़ी पर पड़ा। उसकी कट आवाज़ से जो बिबटिया था या चीता था उसके कान बहुत तेज़ थे। अचानक उसने पलट कर देखा और एक छलांग लगाकर वो जंगल में गायब हो गया, अदृश्य हो गया। बिबट्याच्या निरीक्षणाची चांगली संधी हातची गेली म्हणून मी हळहळलो। टोंगे यांना शर्मिंदे झाल्यासारखे वाटले। आम्ही लगेच पुढे निघालो। थोड्याच अंतरावर रायबाकडे जाणारा रस्ता उजवीकडे वळत होता। तो रस्ता धरला आणि जंगल आणखीच दाट झाल्यासारखे वाटले। इथे दोन तीन नाले असल्याने झुडपांची दाटी जास्तच जाणवते। तसेच त्या नाल्यामध्ये थोडे पाणी साचून राहत असल्यामुळे तिथे कुठलाही वन्य प्राणी दिसण्याची शक्यता होती। त्यामुळे आता सावधपणे पावले टाकणे आवश्यक होते। I was anxious that we had lost a good opportunity of observing the leopard. <clears throat> Tonge was quite ashamed. We walked along that road and it seemed as though the jungle became denser. As there were a few water bodies here, there was a possibility of spotting a wild animal. So now it was necessary to take every, stra- every step with caution. <clears throat> अब ये जो लेपर्ड था, बिबटिया था, इसके निरीक्षण की एक बहुत अच्छी संधि उन्होंने गंवा दिए थे और टोंगे इस बात से शर्मिंदा हो गए। लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद हमने उजवी तरफ मुड़कर लेफ़्ट साइड में हमने मुड़ गए और मुड़कर जब हम जंगल के दूसरी तरफ जाने लगे तो वहाँ पर एक रास्ता जो बहुत घना था उस रास्ते पर मुड़ गए जंगल में। यहाँ पर बहुत छोटी झाड़ियाँ थी लेकिन वो घनी थी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर नाला था, नाले के करीब में पानी हमेशा जमा रहता था और वहाँ पर किसी न किसी किस्म के वन्य प्राणी के मिल जाने की पूरी के पूरी एक उम्मीद थी। कालच संध्याकाळी विश्रामगृहावर गप्पा मारताना टोंगेंनी मला त्या परिसरात चार पिल्ले असलेल्या वाघिणीबद्दल सांगितले होते। तेव्हापासून मला कधी तिथे जातो असे झाले होते। प्रचंड उष्णतेचे उष्णते उष्णतेचे दिवस असल्याने वाघा वाघासारखे जनावर पाण्याच्या आसपासच वावरते। तशातच लहान पिल्ले असल्याने या वाघिणीला त्यांना पाण्यापासून जास्त दूर नेणे देखील शक्य नव्हते। पण लहान पिल्ले असणारी वाघीण ही जंगलात सगळ्यात धोकादायक जनावर। पिल्ल्यांच्या संरक्षणासाठी ही सजग आई कुणाचा जीव देखील घ्यायचा घ्यायला मागे पुढे बघत नाही। त्यामुळे सुकलेल्या नाल्या नाल्यात उतरताना माझ्या मनावर एक अनामिक दडपण आले होते। Previous evening, while chatting back at the guest house, Tonge had told me about a tigress with her four cubs in the area. I was eager to go there as the days were of intense heat. A tiger-like animal would wander nearby a watering hole. Especially a tigress would not take her cubs away from her from the water bodies. <clears throat> But a tigress with cubs is the most dangerous animal in the jungle. This watchful mother would not hesitate to take anyone's life to protect <clears throat> her cubs. As a result, I had a certain fear in my mind while venturing into the dried up stream. रात ये रात में गेस्ट हाउस पर विश्राम गृह पर टोंगे ने बातचीत करते हुए गॉसिप करते हुए कहा था कि हमने एक वाघिन यानी टाइग्रेस को देखा है, शेरनी को देखा है उसके चार बच्चों के साथ, और वो यहाँ करीब ही है। बहुत गर्मी के दिन होने के बावजूद मुझे मेरे अंदर जिज्ञासा पैदा हुई और मैं उसे देखने के लिए बेताब हो गया। लेकिन अगर गर्मी के दिन है तो और वो वाघिन है यानी शेरनी है अपने बच्चों के साथ वाटर बॉडी के करीब ही रहेगी, दूर नहीं जाएगी। और जंगल की शेरनी बहुत, अगर वो माँ हो तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है, किसी की जान लेने से भी वो बिल्कुल नहीं हिचकती। दहा बारा पावले चाललो असून असू मला नाल्यातील ओलसर चिखलात मांजरापेक्षा मोठ्या आकाराची अनेक पावले उमटलेली दिसली। मी झटकन पुढे जाऊन वाकून बघितले। या पिल्ल्यांच्या पाऊलखुणा होत्या। त्या पगमार्क्सकडे बघून लक्षात आले की ते काल रात्रीचेच आहेत। याचा अर्थ स्पष्ट होता, वाघीण अद्याप आपल्या पिल्ल्यांसह याच परिसरात वावरत होती। आता मी ती पिल्ले बघायला चांगलाच अधीर झालो होतो। इथून सुमारे शंभर सव्वाशे पावलावर नाल्यात थोडेसे पाणी असल्याचे मला माहीतच होते।
ही वाघीण तिथे सापडण्याची शक्यता होती। त्यामुळे आता तिकडे जाताना खूपच सावधगिरी बाळगणे आवश्यक होते। जमिनीवर सर्वत्र पानगळीमुळे पडलेला वाळका पाचोळा साचून होता। त्यावरून पाय न वाजवता जाणे ही एक मोठीच कसरत होती। We must have walked hardly 10 to 12 steps that I saw many footprints of an animal larger than a cat in the wet muddy area. Those were indeed the footprints of cubs. Looking at the pug marks, I realized that they were of the previous night. It clearly meant that the tigress was still roaming in the area with her cubs. Now I became very impatient to see the cubs. About a hundred steps from our spot, there was a stream of water where the tigress could have been spotted. Therefore, we had to be extremely cautious while going there. We had to walk softly on the dry fallen leaves scattered everywhere from the autumn. अब यहाँ पर लेखक कहते हैं कि 10-12 कदम चलने के बाद जब वो नाले उबूर कर रहे थे तो बिल्ली से बड़े कदम पंजे के निशान उन्हें दिखे और उन्हें समझ में आ गया कि ये किसी शेर के बच्चे के आ, शेर के कब के हो सकते हैं। और उसके पाउल खुना पग मार्क देख कर ऐसा नज़र आया कि वो कल रात के हैं और इससे जो शेरनी है वो अभी भी इसी परिसर में, इसी इलाके में घूम रही है। और वो आ, उन बच्चों को, शेर के बच्चों को देखने के लिए नरेटर का दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा, वो बेताब हो गया। और यहाँ से सव्वाशे पावलावर नाल्याचे थोडेसे पाणी असल्याचे मला माहीत होते। यानी यहाँ से सौ सवा सौ कदम की दूरी पर नाले का पानी था और ज़मीन पर हर तरफ पानी के छोटे छोटे सांचे थे, जिसकी वजह से पानी भी में बिल्कुल भी आवाज़ ना हो, कोई क, किसी किस्म की कोई आवाज़ ना हो, इसकी कसरत करते हुए हम आगे बढ़ रहे थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।